हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे और मैं भी यहाँ पे ठीक हूँ। सो गाइज़, आज मैं जो लुक शेयर कर रही हूँ ये है फेस्टिवल लुक, क्योंकि फेस्टिवल अब आ रहे हैं डे आ, मतलब डे वाइज आते ही रहेंगे। दशहरा चल रहा है, छठ आ गया, चैत्र चैती छठ जो होता है वो। सो गाइज़, फेस्टिवल में हम लोग तैयार होते हैं और मेकअप जो है भद्दा हो जाता है, गिरने लगता है, पसीने आते हैं, उस पर भी हटने लगता है। तो मैं waterproof makeup look share की हूँ जो कि प्रूफ आपके सामने में है। तो चलिए स्टार्ट करूँगी मैं। उससे पहले ये ये मेकअप मैं स्टार्ट करूँगी, उससे पहले आप सभी मेरे लिंक को शेयर कर दीजिए और जो लोग नए हैं वो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और तो मेकअप का सबसे स्टार्टिंग होता है क्या, मॉइस्चराइज़र। तो ये मैं यहाँ पे फेस को मॉइस्चराइज कर लूँगी अच्छे से। आपने सबसे पहले फेस वॉश कर लेना है। फेस वॉश मैं करके आई थी, उसके बाद में आपको क्या करना है कि मॉइस्चराइज कर लेना है अच्छे से। मैं जब भी मेकअप लुक शेयर करती हूँ तो आप सभी को बताती ही हूँ कि जब भी आप मेकअप करें तो नेक और फेस दोनों पे ही लगाएं, ईयर पे भी लगाएं हल्का, ताकि जो है क्या कहते हैं मेक कलर जो है फेस का और नेक का अलग अलग नहीं दिखे। यहाँ पे मैं ले ली हूँ सीरम दो पंप, जो कि मैं मेरे पूरे फेस और नेक पे हो जाता है इतने से। तो वाओ का मेरा सीरम है, फेस सीरम है, तो इसे मैं अच्छे से लगा ली। और उसके बाद में अब मैं अप्लाई करूँगी प्राइमर, जो कि ब्लू हेवन का है। सो गाइज, आपको यही सब प्रोडक्ट यूज करने हैं और आप देख सकते हैं, देखिएगा कि मैं मेकअप फिक्सर भी नहीं यूज की हूँ। लोग मेकअप फिक्सर से मेकअप फिक्स करते हैं या फिर ढेर सारा वाटरप्रूफ ये वो दिस दैट, बट मेरा जो है, मेरा एक कंसीलर पैलेट जो है उसी को मैं यूज करूँगी और उसी के वजह से मेरा जो है मेकअप बिल्कुल ही पानी फिसल जाएगा, पर मेकअप बिल्कुल इधर से उधर नहीं होगा। बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में बहुत ही अच्छा मेकअप ये आने वाला है। अब मैं क्या कर रही हूँ, यहाँ पे मैं जो प्राइमर है उसे यूज कर ली हूँ अच्छे से। उसके बाद में मैं क्या कर रही हूँ कि मैं यहाँ पे ली हूँ विको टर्मरिक जो क्रीम आता है वो, और उसके बाद में मैं ली हूँ फिटमी का फाउंडेशन। उसे उन दोनों को मैं मिक्स कर ली और उसके बाद मैं डैप डैप करके पूरे फेस पे अच्छे से मैं ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से लगा लूँगी, फैला लूँगी और सेट कर लूँगी अच्छे से। और जब भी आप ब्यूटी ब्लेंडर को यूज करें तो उससे पहले, सबसे पहले आप ब्यूटी ब्लेंडर को पानी में डाल दें, ताकि उसमें का जो भी गंदगी होगा, जो भी पहले का लगा हुआ क्या कहते हैं प्रोडक्ट होंगे वो निकल जाएंगे। सो मैं ब्यूटी ब्लेंडर से मैं लगा चुकी हूँ। अब मैं आईज़ पे करूँगी, तो आईज़ पे मैं यूज कर रही हूँ ये इस कंसीलर तो सबसे पहले मैं आइज़ को कंसील कर लूँगी उसी ब्यूटी ब्लेंडर के हेल्प से और डैप डैप करके। सो गाइज़ देख सकते हैं आइज़ को मैंने ब्लेंड ब्लेंड कर लिया है अच्छे से आइज़ का कंसीलर। उसके बाद में आइज़ पे आइज़ पर का कंसीलर, उसके बाद में मैं मुझे जहाँ भी डार्क कलर दिख रहे हैं, जैसे कि लिप्स के साइड में नोज़ के साइड में, आइज़ के नीचे तो मैं चारों तरफ़ पहले कंसीलर को लगा लूँगी और उसके बाद मैं डैप डैप करके हर जगह का कंसीलर मैं सेट कर लूँगी। आपको तब तक सेट करना है जब तक कि आपका फेस देख सकते हैं कि मेरा अच्छे से मिक्स हो चुका है कंसीलर और फाउंडेशन। सो, अब मैं ले रही हूँ स्प्रिंग का लूज़ पाउडर और मेकअप ब्रश के हेल्प से मैं आ, ये जो आइज़ को कंसील की हूँ उसे मैं अच्छे से सेट कर ले रही हूँ हल्के हल्के पाउडर से। सो, अब मैं आईब्रो को आ, ये आईब्रो पेंसिल आईब्रो कॉम्ब जो आता है उससे मैं सेट कर रही हूँ और उसके बाद में मैं इसे आईब्रो को फील कर लूँगी। बस वो भी किस चीज़ से तो ये देख सकते हैं आप कि मेरे पास में है लोकल मार्केट से मैं ली थी इसे आप भी ले सकते हैं। और आई शेडो जो आई शेडो पैलेट है ये आ, इसको बोलते हैं क्या मेकअप किट बोलते हैं तो वो जा कर के बोलेंगे तो वो दे देगा। उसमें है ब्लैक कलर ब्लैक ब्राउन था ब्राउन टाइप का था बिल्कुल ब्लैक नहीं था। तो मैं उससे अपने आईब्रो को अच्छे से सेट कर ले रही हूँ। आप मैं सेट करते हुए मैं ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं ली हूँ मुझे बस थोड़ा थोड़ा प्रोडक्ट लेना था और उसके बाद में सेट कर लेना था क्योंकि जो हमारा जो पर्व त्यौहार है वो दिन का ही होता है शाम के टाइम में भी लोगों को दिखता ही है और सुबह के टाइम का भी है तो हल्का सा होना भी चाहिए अच्छे से मेकअप और ज़्यादा दिखना भी नहीं चाहिए भद्दा क्योंकि शादी ब्याह टाइप का तो नहीं ही है। पर्व त्यौहार में उतने ही उसी टाइप का मेकअप करें जिस टाइप का अच्छा लगे। तो मैं अपने आईब्रो को सेट कर ले रही हूँ, दोनों आईब्रो को अच्छे से देख सकते हैं, हो चुका है मेरा सेट आईब्रो। अब मैं फिंगर के हेल्प से डैप डैप करके उसे अच्छे से सेट कर ली। उसके बाद मैं क्या कर रही हूँ कि आई शेडो पैलेट लेकर के उसमें से लाइट कलर जो है, लाइट क्रीम कलर, वो जो है ये दोनों मैं लोकल मार्केट से ली थी, लेकिन ये बहुत ही अच्छा हाइलाइटर का भी काम करता है। तो आपको मतलब मुझे मेकअप किट में हाइलाइटर भी मिल गया और पता है एकदम बहुत अफोर्डेबल अफोर्डेबल मुझे मिला था, अफोर्डेबल प्राइस में। ओनली सेवेंटी रुपीज़ में मिले थे ये मुझे मेकअप किट। तो उसी को मैं हल्के कलर के जो हाइलाइटर टाइप के शेड हैं, क्रीम मतलब हल्का क्रीम कलर था, एकदम लाइट क्रीम कलर, उसे मैं अच्छे से स्प्रेड कर रही हूँ पूरे आइज़ पे।
सो देख सकते हैं अभी इसी तरीके से कुछ इस तरीके से ब्लेंड कर लीजिएगा मेकअप ब्रश के हेल्प से मैं अच्छे से इसे ब्लेंड कर ले रही हूँ। उसके बाद में मैं लूँगी, देख सकते हैं कि मैं ऊपर तक ब्लेंड कर रही हूँ क्योंकि मेरा कलर से ना मेरे फेस का जो कलर है उससे मैचिंग कलर था और हाइलाइटर का भी काम कर रहा था। अब मैं लूँगी पर्पल क्योंकि because मेरा साड़ी पर्पल कलर का है, देख सकते हैं आप, तो मैं पर्पल कलर से सो गाइज मैं ट्रांजिशन शेड में ली हूँ पर्पल और पिंक को एकदम बिल्कुल ही हल्के हाथों से मैंने मेकअप ब्रश में लिया है और बिल्कुल ही लाइटली लगाऊंगी और पूरे अच्छे से ब्लेंड करते हुए मैं लगाऊंगी ताकि कोई भी हार्श लाइन नहीं रहे। सो आप इसी तरीके से मेकअप कर सकते हैं। आ, बहुत ही अच्छा मेकअप है, वाटरप्रूफ है, जैसा कि आप सभी देखे ही हैं। तो शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा आप सभी को अगर कोई भी मेकअप लुक चाहिए तो। और अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। और देख सकते हैं कि मैं उसके बाद में क्या कर रही हूँ कि मैं अपने फिंगर से भी उसे अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ, हल्के हल्के हाथों से हल्के हल्के प्रोडक्ट ले करके। और ब्लेंड आपको ऐसे करना है ना जैसे कि दोनों ही कलर मिक्स हो जाए, कोई भी हार्श लाइन, कोई भी रुखरापन नहीं रहे, कुछ भी ऐसा नहीं दिखे कि हाँ ये अलग शेड है, ये अलग शेड है। बहुत ही अच्छे से मिक्स किया हुआ शेड रहना चाहिए। सो सेम प्रोसेस मैं इस आइज़ में भी करूँगी। पर्पल एंड पिंक को हल्के हल्के हाथों से लेकर के मैं ब्लेंड करूँगी अच्छे से। और उसके बाद में मैं जो यूज करूँगी वो है डार्क पर्पल कलर, जो कि शाइनी है थोड़ा सा, तो वो मैं आई शेडो पैलेट से लूँगी, सेम आई शेडो पैलेट से जो कि लोकल मार्केट से मैंने लिया था। सो देख सकते हैं कि मेरा आइज़ में, मतलब दोनों ही आइज़ में कंप्लीट होने ही वाला है आई शेडो। और अब मैं उठाऊंगी डार्क पर्पल कलर। बहुत ही इजी आई मेकअप है, तो आप सभी भी ज़रूर ट्राई करें। सो देख सक देखे ही हैं कि कितना मतलब कितना अच्छा शाइनी मेकअप, मतलब शाइनी वो जो कलर है वो है। तो मैं डार्क पर्पल जो है शाइनी कलर, उसे मैं आई बॉल के मिडिल एरिया में अपने फिंगर के हेल्प से अच्छे से उसे भी डाल करके लगा करके और ब्लेंड कर रही हूँ। और देख सकते हैं दोनों आइज़ में फ़र्क, एक में कितना अच्छा साइन साइन आ गया और सेकंड में नहीं। तो मैं सेकंड को क्यों छोड़ूँ, इसे भी मैं सेम करूँगी। एंड उसके बाद में मैं यूज करूँगी स्केच आईलाइनर एंजेलिक का, जो कि बिल्कुल ही वाटरप्रूफ है, बहुत ही अच्छा है।
ये कंसीलर पैलेट है एंजेलिक
सो, देख सकते हैं मेरा आई मेकअप कितना अच्छा एकदम बिल्कुल शाइनी सा simple shiny and easymakeup है ये आई मेकअप बहुत ही प्यारा लगता है। आप सभी देखेंगे लास्ट में कितने अच्छे से। तो अब मैं यहाँ पे यूज करी हूँ स्केच आईलाइनर जो कि मैं विंग बनाऊंगी। अगर आप लोग चाहें तो विंग बनाएं या फिर नहीं बनाएं, क्योंकि फेस्टिवल आई मेकअप है तो मैं थोड़ा सा विंग निकाली हूँ क्योंकि थोड़ा सा अच्छा लगता है ना। न्यू ब्राइड है तो आप विंग निकाल सकते हैं, जैसे कि छठ घाट पे जा रहे हैं या फिर दशहरा का पूजा को मतलब पूजा करने जा रहे हैं दशहरा का। सो मैं यहाँ पे आईलाइनर यूज करूँगी। उसके बाद में मैं ले रही हूँ, दोनों आइज़ में मैंने आईलाइनर यूज कर लिया। उसके बाद मैं ले रही हूँ कंसीलर पैलेट जो कि है एंजेलिक का। ये कंसीलर पैलेट है और मैं अब अंडर आइज़ में और फेस में मैं अप्लाई कर लूँगी। इतना अच्छा है ये, बहुत ही अफोर्डेबल और बहुत ही वाटरप्रूफ है। मुझे बिलीव नहीं हुआ कि ये इतना वाटरप्रूफ मतलब है, पर बहुत ही waterproof है। तो आप सभी जा कर के ये मैं ऑनलाइन मंगवाई थी, तो आप एंजेलिक का जो है कंसीलर पैलेट ले सकते हैं। इसमें सिक्सटीन हाँ सिक्सटीन कलर मिल जाएंगे आपको। और जहाँ भी मुझे दिख रहा है कि डार्क कलर है तो वहाँ पे मैं अप्लाई कर रही हूँ। सो डैप डैप करके ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से। और मैं आ, क्या बोल रही थी कि ये जो है आई शेडो आई शेडो मैं बोल रही हूँ सॉरी, कंसीलर पैलेट आप ले सकते हैं कहाँ से, online Angelic eye shadow palette डालिएगा। इसमें ये हाइलाइटर भी दिया हुआ है तो मैं हाइलाइटर भी साथ में यूज कर रही हूँ। हाइलाइटर वाला कंसीलर बहुत ही अच्छा, ये हाईलाइट भी कर देता है और बहुत ही प्यारा आपको लुक भी देता है। सो देख सकते हैं कि मैं नेक के साथ में फेस नेक चारों तरफ में लगा रही हूँ अच्छे से। सो इसी तरीके से आपको लगा लेना है। उसके बाद में मैं क्या कर रही हूँ कि सेम बेबी पाउडर से, जॉनसन का बेबी पाउडर है, उससे अपने मेकअप को अच्छे से सेट कर रही हूँ। अच्छे से पाउडर को लगाना है और उसके बाद में सेट करना है। देख सकते हैं अगर वाटरप्रूफ नहीं होता, फिसलने वाला होता, हटने वाला होता तो अभी मैं आईज़ पे भी ये मेकअप ब्रश घुमाई हूँ, बट आई शेडो जैसे का तैसे है। सो अब मैं यूज कर रही हूँ हाइलाइटर नोज़ पे। हाइलाइटर एरिया जो भी है मैं वहाँ पे यूज कर लूँगी। अब मैं फिंगर से भी, आप फिंगर से भी आई हाइलाइटर यूज कर सकते हैं। सो अब मैं चिक पे अपने स्माइल करते हुए लगाऊंगी हाइलाइटर एंड then अपर लिप्स पे मैं लगाऊँगी ताकि जो आ, क्या कहते हैं चिन पे लगाऊँगी। और अपर लिप्स पे क्यों लगाते हैं? क्योंकि हमारा जो लिपस्टिक लगता है ना वो बहुत ही हाईलाइट करता है मेरे हमारे लिप्स को हाईलाइट करता है। सो मैं अब ये light pink and light purple उठाऊँगी और उसके बाद में आइज़ के नीचे वाले हिस्से पे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। ये ऑप्शनल है, अगर आपको अच्छा लगे तो कीजिए, नहीं अच्छा लगे तो आप नहीं कीजिए। बट मुझे पसंद है तो मैंने किया क्योंकि मैं मेकअप लुक कर रही थी तो मुझे अच्छा लगा। आप सुबह वाले घाट में ज़रूर कर सकती हैं अच्छा लगेगा। उसके बाद में मैं यूज कर रही हूँ लैक्मे का आइकॉनिक काजल और उसके बाद में मैं इस काजल को ब्लेंड कर लूँगी मेकअप ब्रश के हेल्प से अच्छे से। सो, कितना भी मेकअप कर लो बट अगर लिप्स आपका सादा है तो बिल्कुल भी लाइट नहीं आता है। तो अब मैं सेम कलर जो कि मेरा साड़ी का कलर है तो पर्पल कलर का मैं लिपस्टिक लूँगी डार्क पर्पल और उसके बाद में मैं लिप्स पे लगा लूँगी। हाइलाइटर इतना मस्त लग रहा है देख सकते हैं कितना अच्छा साइन आया हुआ है। और आई मेकअप भी बहुत ही इजी बहुत ही अच्छा है। सो मैं लिपस्टिक बहुत ही अच्छे से लगा लूँगी। आपके पास में अगर लिप लाइनर है तो आप लिप लाइनर यूज करें, उसके बाद में लिपस्टिक लगाएं तो अच्छा शेप आता है लिप्स का। वैसे मैं कर लेती हूँ, लिप्स का शेप मैं दे देती हूँ। उसके बाद में मैं यूज कर रही हूँ बिंदी। मैं बिंदी कहाँ पे लगाई थी वही मैं आप सभी को दिखा रही हूँ। सो बिंदी और लिपस्टिक लगाने के बाद में फेस का अलग सा ही साइन रहता है। अब मैं यहाँ पे यूज करूँगी मस्कारा जो कि है परसोनी का। सो गाइज़ यहाँ पे मैं अपर एंड लोअर लेसेस पे यूज कर लूँगी मस्कारा। उसके बाद में मैं क्या करूँगी कि एकदम बिल्कुल ही लाइट पिंक कलर जो है उसमें से लूँगी और बिल्कुल ही हल्के हल्के हाथों से और अच्छे से ब्लेंड करते जाऊँगी अपने चिकबोन पे, नोज़ पे और चिन पे। तीनों जगह पे मैं हल्के हल्के हाथों से यूज करूँगी ताकि हल्का सा पिंके पिंकी पिंकी शेड सा आ जाए हमारे फेस पे। बहुत ही लाइट में लगाऊंगी और उसके बाद में अच्छे से ब्लेंड करना है, ठीक है। तो ब्लेंड मैं कर ले रही हूँ, उसी तरह से आपको भी ब्लेंड करना है। उसके बाद में मैं आ, ये जो आईब्रो है उसे मैं हाईलाइट कर लूँगी अच्छे से दोबारा। ये रहा मेरा फाइनल लुक। तो फाइनल लुक जो है ये फेस्टिवल का छठ लुक बहुत ही अच्छा आया हुआ है, तो आप सभी भी कर सकते हैं। ये मेकअप बहुत ही प्यारा लग रहा है, देख सकते हैं। अगर अच्छा लगे वीडियो तो आप सभी ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा। सो मैं अभी प्रूफ दिखाऊंगी आप सभी को धो करके अपने मेकअप को कि मतलब मेकअप बिल्कुल भी टच से मस नहीं हो रहा है, बिल्कुल भी नहीं अलग हट रहा है। और आप देख सकते हैं कि लुक कितना अच्छा, फेस्टिवल लुक कितना प्यारा लग रहा है। तो आप सभी भी ट्राई कर सकते हैं इसी तरीके से मेकअप मेकअप करके। सो अब चलिए अब मैं दिखाती हूँ आपको मेकअप को धो करके।
मैं कितना पानी यूज़ की हूँ, हाफ़ बोतल था मेरे पास में पानी, वो सारे मैं डाल चुकी थी अपने फेस पे, पर मेकअप जो है जैसे का तैसे रह गया, देख सकते हैं। ना तो आई शेडो कहीं से कहीं गया है, ना तो आई लाइनर गया है, ना तो मस्कारा गया है, ना तो लिपस्टिक गई है, कहीं से भी कुछ भी नहीं आ, हटा है, कुछ भी नहीं। मतलब एक होता है ना कि आई शेड सॉरी आईलाइनर पे पानी गया और निकल गया। सो मैं दिखा चुकी हूँ आप सभी को छू करके रगड़ के कि नहीं। अब आप ऐसा नहीं कीजिए कि हाँ एकदम तौलिए से लगिएगा रगड़ने, तो वैसा भी नहीं करना है। बट हाँ, पानी अगर फेस पे जाएगा तो देख सकते हैं कि बिल्कुल भी आपको टस से मस नहीं होगा, पानी फिसल जा रहा है। सो बस यही था वीडियो प्रूफ के साथ में। तो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ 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 लाइक कीजिएगा हमारे चैनल को और अपने फ्रेंड फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। न्यू ब्राइड है तो शादी है तो, तो भी आप अगर नया नया शादी है तो ये मेकअप कर सकते हैं ताकि ताकि मेकअप जो है हिले डुले नहीं, जैसे का तैसे रहे। Bye bye.